बॉलिवर्ट की मस्ट मस्ट गर्ल यानि की रवीना तंदन के फाशन स्टाइल ये बारे में तो हम आपको कई बार बैता चुके हैं लेकिन आज हम आपको उनके फाशन से जुड़ी एक ऐसी बात बताएंगे जिसकी वज़ा से वो कई बार ट्रॉल हो चुकी है जी हाँ कोई बड़ा अवोर्ट शू हो या कोई खाजन रवीना को अपने अकसर अपने हाथ में एक जैंट स्वाच पहने हुए जरूर देखा होगा इतने बड़ी आक्रस होने के बावजूत अपने आउटफिट की परवा किये बगैर रवीना अपने हाथ में एक जैंट स्वाच पहने हुए जरूर नजर आती है तो क्या है उस जैंट स्वाच को पहनने के पीछे की वज़ा चलिए आपको बताते हैं जी हाँ जहां बॉलिवड हसीनाई अपने लुक्स और फाशन को लेकर कॉंशियस रहती है तो वहीं रवीना टंडन अपने किसी भी ड्रेस और आउटफिट के साथ अकसर जैंट स्वाच केरी करती है इस वज़ा से उन्होंने कई बार ट्रॉलिंग का भी सामना किया है लेकिन शायद रवीना को ये वज़ इतनी पसंद है कि वो हर खास मौके पैर इसे पहने हुए ज़रूर नज़राती है बताते कि 90's की फाशन डीवर रवीना का किसी भी आउटफिट के साथ इस जैंट स्वाच को केरी करने की एक बेहत खास वज़ा है दर इसलिए वोच रवीना के लिए बहुत कीमती है आखरी वोच उस इंसान की है जिस रवीना ने अपने ज़ंदगी में सबसे ज़्यादा प्यार किया है ये वोच किसी और की नहीं बलकि रवीना के पापा की है जब इस दुनिया में नहीं है यही वज़ा है कि रवीना हर खास मौके पर से पहने हुए नजराती है हाल ही मैं आक्रोस कपिल शर्मा शो में पहुची थी जब उनसे जैन्स वाच पहनने के पीछे की वज़ा पूची गई तो उन्होंने बताया यह घड़ी उस इंसान की है जिसे मैंने सबसे ज़ाद प्यार किया सम्मान किया अब वो इस दुनिया में नहीं है लेकिन उनकी वज़ा से आज मेरा वजूद है वो है मेरे पापा, मैं जब भी कोई अवोर्ड लेने जाती हूँ या बड़ी शो में जाती हूँ तो उनकी घड़ी पहन लेती हूँ बताते कि रवीना ने हाल ही में अपने पिता को खोया है साल 2022 के फरवरी में ही उनके पिता का दिहांत हुआ था और फरवरी के अंत में ही उन्हें दादा साहिब फाल के इंटनाशनल फिल्म अवोर्ट से नवाज गया था आक्रिस ने आगे बताया कि उसके बाद उन्हें काई अवोर्ट से सम्मानित किया गया था और वो जहां भी जाती अपने पिता के घड़ी पहन कर जाती खाली में जब आक्रिस को पदमश्री से सम्मानित किया गया था तब भी रवीना ने अपने पापा की घड़ी पहनी हुई थी जिसने हर किसी का ध्यान कीचा था रवीना ने बताया कि वो अपने पिता को हर दिन याद करती है जब उने पदमश्री लेने जाना था तब उनके डिजाइनर ने उने कहा कि उनके पिता की घड़ी उनके ड्रेस पर सूट नहीं करेगी हाला कि फिर भी वो इस घड़ी को पहन कर गई शियो के दोरान रवीना ने ऐसे करने की वज़ा भी बताई है आक्रस ने बताया कि मुझे लगता है कि मेरे पापा हमीशा साथ है उनका आशरवाद मेरे साथ रहता है बस इसलिए मेरी ड्रेस से माज हो या नहीं उनकी घड़ी पहनती हूँ बताते कि रवीना भाले ही अहर आउटफिट के साथ पापा की वाच क्यारी करती हूँ लेकिन फान्स अकसर उनके फाशन चॉइस की तारीफ करते नजराते हैं अवार्ड शो हो या फाशन नाइट रवीना अभी भी अपने लुक से आज की आक्रसस को मात देती है विरो रिपोर्ट इट्वनिफूर